हलो फ्रेंज विल्कमिन जरूर जाने और आज के वीडियो आप सब के लिए बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि आपको पता है कि होली आने वाला है तो इसलिए मैं आज का वीडियो होली एस पेसल लेके आया हूँ यानि होली से रिलेटेड आप फोटो इडिटिंग कैसे कर सक हैं आप भी चाहते हैं कि आप होली के सीजन में अपना फोटो फेस्बुक पर सीयर करें बिल्कुल अच्छे से मतलब ऐसा लगए कि हाँ होली है जैसे माली जे 15 अगस्त होता है तो आप जहन्डे के साथ तीरंगे के साथ फोटो अपलोड करते हैं तो इसलिए होली का सीजन हैं तो होली के लिए मैं वीडियो लाया हूँ होली में भी आप होली से रिलेटेड फोटो इडिटिंग कर सकते हैं जीओ फोन में बिना किसी मेहनत के बहुत ही ज़्यादा आसानी से तो आज इसी के लिए ये वीडियो में लाया हूँ तो अगर आप भी होली से रिलेटेड photo editing करना चाहते हैं और facebook पर upload करना चाहते हैं या फिर download करके किसी को whatsapp पे send करना चाहते हैं तो video class तक जरूर देखिए चलिए सुरू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए जरूर जाने youtube चैनल को और दवाए वेल आइकन को ताकि आप देख सके मेरे latest video सबसे पहले तो दोस्तो होली से related photo editing करने के लिए आपको सबसे पहले इस website पर आना आए इस website का link में वीडियो के डिसी से में दे दूँगा वहाँ से click करके आप डारेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं या फिर आप geofonetrick.com वहाँ पर जाके भी इसके बारे में पता कर सकते हैं तो दोस्तो इस website पर आने के वाद आपको कुछ नहीं करना है सबसे पहले आपको यहाँ पर आने के वाद यहाँ देख सकते हैं आपको यहाँ पर search का option दिख रहा होगा यहाँ पर search पर click करना है सर्च पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है होली क्योंकि आपको होली से रिलेटेड फोटो इडिटिंग करना है तो आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ दोस्तों जैसे ही searching complete हो जाए उसके बाद आप यहां पे नीचे आएंगे तो आपको यहां पे बहुत सारे holy से related बहुत सारे यहां पे template दिखेंगे देख सकते हैं holy की हार्दिक सुभकामना है और भी ऐसे बहुत सारे template आपको दिखेंगे देख सकते हैं बहुत ही अच्छा अच्छा बहुत ही प्यारा प्यारा है तो हम किसी एक पे click करते हैं ऐसे देखें तो यहां पे बहुत सारा unlimited frame आपको मिल जाएगा जहां पे आप अपना photo लगा सकते हैं लेकिन यह देख सकते हैं एक HD है मैं इस पे ही click कर देता हूँ और इसमें मैं अपना एक photo यहां पे डाल के दिखाता हूँ आप चाहें तो किसी और में भी मतलब इससे भी अच्छे वाले frame में अपना photo लगा के download कर सकते हैं लेकिन मैं आपको इसी वाले frame में करके दिखाने वाला हूँ और download करके भी आपको दिखाऊंगा कि कैसे download होता है तो वीडियो को देखते रहिएगा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेगा और इस website का link में वीडियो के description में दे दूँगा तो click करने के बाद यहां पर फिर हम नीचे आएंगे तो नीचे चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि photo आपको कैसे upload करना है उसके बाद उसे कैसे download करना है तो देख सकते हैं नीचे हम आते जा रहे हैं यहां पर देख सकते हैं तो नीचे आने के बाद यहां पर आपको देख मैं एक क्रॉट कर के कि यहां पर अपने आप कर देगा और उसके वाद यहां पर जैसे ही आप लेखंट करेंगे आपका फो टो यहां पर जैके से इडिट हो जाएगा जिसे आप डाउलोड कर सकते हैं Facebook पर share कर सकते हैं WhatsApp पर share कर सकते हैं और आप अपने home screen में भी उसे लगा सकते हैं तो यह बहुत अच्छा तरीका है तो जैसी हमारा photo editing हो जाता है यहाँ पे complete में आगे का process आपको बताता हूँ दोस्तो हमारा photo हो चुका है complete editing तो चलिए हम नीचे आते हैं और आपको देखाते हैं कि कैसे यहाँ पे download करना है कैसा हमारा photo edit हुआ यह देख सकते हमारा photo edit हो चुका है मैंने सल्मान खान का photo यहाँ पे लगाया था सल्मान खान का photo वही वाला यहाँ पे आप अगर अपना photo लगाएंगे तो और भी बढ़ियां बहुत ही मस्त दिखेगा और हाँ आप केसी और frame में लगाईए और भी बढ़ियां दिखेगा यह तो मैंने simple सा एक frame select करके यहाँ पे यहाँ पे यहाँ फोटो select किया तो चलिए हम यहाँ पे download पे click करके photo को download कर लेते हैं यह देख सकते हमारा photo download हो चुका है चलिए हम इसे quit करके आपको दिखाते हैं कि photo कैसा है तो हम photo को कर लेते हैं open यह देख सकते हमारे पास उपर वाला पहले number पे है ये देख सकते हैं मतलब कितना मस्त फोटो लग रहा है यार बहुत मस्त फोटो बन चुका है तो मुझे उमिदो दोस्तो आपको वीडियो पसंद आओगा वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सकाइब जरूर कीजिए ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडि निट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ